नमस्कार दोसों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शिबी को बता दें कि धरती पर पहली बार इतनी बड़ी और भहेंकर घटना होने वाली है जिने जानकर आपके शरीर के बाल भी काप उठेंगे जहें दोस्तों आप शिवी को बता दें कि आने वाले चार दिनों का शमय आप शिवी की जुनकाल में इस कल्युक की शबशे बड़ी शुबशंकियत लेकर आने वाला है ये शमय आपशिवी के जुनकाल के शवशे भागी शालीश शमय मेशे एक शमय शावित होने वाले हैं और जो बड़ी खुश्यवरी या शमय आपशिवी को प्राप्त होने वाला है दोस्नों सुनकर आप खुशी से गदगद हो जाएंगे घर परिवार में खुश्यों का महौल नहीं रहेगा ये शी बड़ी और भहेंकर खुश्यवरी आपशिवी के जुनकाल में आने वाले चार दिनों के अंदर आने वाली है दोसों यूँ कहें तो आने वाले चार दिनों का शमय इश्वर का दिया हुआ आप शिविक लिए एक तोभा है ये शिय में दोसों ये शमय आपको कुछ बातों का ध्यार रखना बेहद याउश्यक है और दोसों इनके लिए आप आज की इस वीडियो को भूल कर भी मिश मत किजिएगा कि दोसों ये शमय आपके लिए बहुती किम्ती शमय है जिया दोसों अगर आप इने ध्याश देखेंगे और कही कई बातों को शमझ लेंगे तो दोसों अगले चार विटों का शमय आप शिवी के जुटकाल में हेरे शिवी किम्ती शमय शावित होने वाले हैं जिया दोसों लेकिन दोसों साथी शाथ हम आप शिवी को बता दे कि यश में दो दो शमय श्याएं भी आपके जुटकाल में आने वाली है एक परकार्श ये कहें, दोस्तों आपकी जुनकाल में कुछ भेंकर्शा घटना भी होने वाले हैं, जै दोस्तों इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को आप दिलकुल ध्याश दिखेगा, जै दोस्तों एक शाथ तो दो मुश्यवत का आपको शामना भी करना पड़ेगा, और दोस्तों उश्य में आपको शमिश्याएं हो शकती है, लेकिन दोस्तों इश्य में अगर आप गलत निरले लेंगे, तो दोस्तों आगे चल कर शमिश्याओं का शामना आपको करना पड़े जाएगा, जै दोस्तों इसलिए इसलिए आप शाही निरले के चलेंगे, कौन आपको कारी करना है कौनशा कार नहीं करना है ताकि आप दूधाओं के बीच में शही शनमत बाहर आ जाएं और जो भी शमश्य आपकी जुनकाल में हैं दोस्तों उनका आप शामना करके उन से बाहर आ जाएं जै दोस्तों इसलिए आपको इस वीडियो में हम आपको इशारी बच जाएंगी बस कुछ बातों का ध्यान आपको रखना होगा कुछ गलत ही आपको जूनकाल में आप नहीं में मिलने वाला है कौँं से चेतर में आपको कौंसे चमयndकार देखने को मिलेंगे शाधी साथ दोISTों उष्के बारे में हम स्थार्श इस वीडियो में बताने वाले हैं तो आ शुबे को बता दें कि आप शुबे के ब पहले सब्सक्राइब कर लिएगा क्योंकि आपकी राशी से जुड़े लाखों लोग इस चैनल पर जुड़ चुके हैं अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों समय शमीशी पर आपक जो कि आपकी पीछा नहीं चोड़ रही है एक शिव बैढ़कर एक शमश्याय आपके शाथ लगतार बनी रहती है दोस्तों अगर आप इन बातों का ध्यान देंगे अगर आप पिछले जिवनकाल को एक बार गौर से जहांगेंगे तो दोस्तों आप उनमें देख पाएंग पर परिवार में शवी लोग किशी तरह खुश थे जे दोस्तों और दोस्तों अभी एशा हो गया है कि दोस्तों आपके जुनकाल में महनुख खुश्या रूट सी गई है एक नए ने शत्रू बनते जा रहे हैं आप जहांपी कार कर रहे हैं वहाँ पर आपको नुक्शान देखने को मिल रहा है दोस्तों आप बहुत ज्यादा मेंनद करते हैं मेहनत जब कभी पीज़े नहीं अड़ते हैं जिनके कारण दोस्तों आपको शमश्याएं घेर लेती है और दोस्तों फिर आप उन्हीं शमश्याव में फंश कर अपने शारी जो भी उप्योगी चीज़ हैं एक परकार से कहें जिनकाल के शुक्षिदा के वस्तूप अपने जिनकाल में आप जिस चीज़ को पाने की चाहर रहते थे दोस्तों उन शारे कारियों से आप धीरे धीरे पीचे हटते चले जाते ही और मुशिबत आपके जिनकाल में इस परकार आ जाता है जिसे दोस्त आपको लगता है कि हम बाहर नहीं चाह सकते ही जी हां दोस्तों हम आप शुभी को बता दे कि दोस्तों अब आपको अपने युनकाल में परिशान होने के आफशक्ता नहीं है कि दोस्तों समय के शाद गरहों की स्थिति बदलती है, शमय के शाद आकी है उसके बारे में बात करेंगे और अब आपको कौशी खलती नहीं करनी है उसके बारे में बात करेंगे शाद ही शाद दोस्तों अब आपको कौशी बातों का ध्यान रखना है ताकि दोस्तों फिरे से आपके जुनकाल में कोई श्मश्याई ना आए और ना ही आपके जनकाल में कोई श्मश्य बदाए जिन से आपको अपने कारिभार छोड़ना पड़े जिन से आप तंग हो जाते हैं जियां दोसों तो दोस्तों वीडियो को बहुत ही ध्यान और बिल्कुल ही मन लगा कर ध्याश दिखिएगा तो ऐसे दोसों आप शुपी को बता दें कि जितना आप मेहनत कर रहे हैं उतना फल आपको नहीं मिल पा रहा है कुछ लोग मिट्टी भी छूता तो शोना बनता है लेकिन आप शोना भी छू देते हैं तो दोस्तों वा मिट्टी बन जाता है कहने का ताद पर यही है कि आप जो भी क कर रहे हैं उनमें आपको शबलता नहीं मिर रहे हैं जिससे आपको लगता है कि भगवान आपशे ही बहुत ही नराज हो गया है जे दोसों हर जगह आपकी जुनकाल में हर वक्त आप जो भी कारी कर रहे हैं उनमें आपको मुश्यवत का शामना करना पढ़ रहा है उनमें आप के पास तिपते नहीं है पेशे इधर से आते हैं तो दोस्तों पेशा उधर चला जाता है और बहुत ही मुश्किल से मेहना से थोड़ी बहुत धन अगर आप शंची कर लेते हैं धन कमा लेते हैं तो दोस्तों वह पेशा भी आपके पास नहीं रह पाता है वह पेशा भी किशी शमश्याओं में बिगन बदाएं में खर्च हो जाता है वेरत में भी वह फिशा आपके खर्च हो जाती है जो कि आपके लिए जरूरत नहीं थी उन्हें में भी आपका फिशा चला जाता है लेकिन दोस्तों आज के बाद इन शमिश्याओं को आप शमाप्त कर पाएंगे और यह शमिश्याओं आपकी जुनकाल में अब शमाप्त होने भी वाले हैं और आप इने अपने आँखोश यह भी देख पाएंगे और दोस्तों जिंदगी में आपके यहां शे जो है परवल मोकी मिलने की शमानाय बढ़ने वाली है दोस्तों हम जानते हैं कि आपके जुनकाल में अभी रोजगार कारोबार वैपार में लगातार बहुती बड़े-बड़े अर्चने आ रही है एक श्री बढ़कर एक मुश्यवतें आपको देखने को मिल रही है दोस्तों अब जो भी कोई नई कारेबार की शुरु हो जाती है और दोस्तों आप जो भी कारेबार शुरू करना चाहते हैं उन में आपको जो है बाधा मिल जाती है जे दोस्तों इस में आपको क्या करना है इनमें निराश नहीं होना है जे दोस्तों निराश होने शी लोग अपने किश्मत का रोना रोते हैं कि हमारे किश्मत म अपने गलतियों को देखना है कि आगर आपने कौन शी गलती की है ताकि आपको यह चीज दखनी को मिर रही यह शुमश्य आपके सामने आई है जी है दोस्तों तो एदोसों हम आप शिवी को बताते हैं कि आपके जुनकाल में कुछ लोग एशे होते हैं जो आपको उंगली प व्यक्ति है जो मुँपर आपके अच्छे बोलते हैं लेकिन पीट बीचे वे आपके लिए बहुत शारी गलत सणियंतर रजते हैं आपके ही कार्यों को भंग करने की वे हमेशा इश्वर्षी प्रातना करते हैं हमेशा कुछ ना कुछ नयाश्य तांत्र क्रिया भी करते हैं जीवे जिनसे आप तकलिव में जाएं और आप जाते भी हैं तकलिव में आपको बहुत शारी शमश्य एं होती है आपो बहुत ज़्यादा प्रिशान भी हो जाते हीं दोस्तों शबशे पहले ये जो समय है चली आ रहा है आपकी जुनकाल में ये ये श्ये समाप्त करना होगा ये ये आपको लोजगार में भी बृद्धी होने की शमहना ही दिख रही है कि दोस्वों गरों की तिति बदाल रही है रुजगार कारोबार में अर्चने आ रही थी दोस्वों उश्य आपको शूटकरा मिल जाएगा जी हां दोस्वों यश्य में आपको फोन कॉल से कोई बड़ा इश्य खुशकवरी मिल सकती है आपको सुचना मिल सकती है जो कि आपको मन को पर्षन कर दे अगर विदेशी आकर्मन से जुड़े हैं तो दोस्वों विदेशी यात्रा के और दोस्वों यह जो यात्रा है वह शुखदाक रहेगा और जिस कारे के लिए आप जाएंगे दोस्वों वो कारे आपका शिंपन हो होगा शाधिशा दोस्वों आप शिवी को बता दे कि यह शुमें आपको कोई इशा इंशान होगा जो आपको परिशान करने के लिए शड़ित रचेगा जलन के भाव नावा अपने मन में रखेगा आपको कहेगा नहीं क्यों दोस्वों हम आप शिवी को बता दे कि आपने नेजिराद मेहनत करके जो भी शारे धन को अरजित किये हैं दोस्तों यही तरक्डी देख और आपके कुछ अपने ही लोग आपके शत्रू बन रहे हैं और शत्रू बनकर बेठे वो अंदर ही इंदर आपके लिए नए-नए भावनाई पैदा करते हैं, अंदर ही इंदर आपके लिए कोई छिसे शनितर रचते हैं, ताकि आपके आने वाले आगे कि जो भी कारे हैं, उनमें बिगमादाय आजाए, तो दोस्तों इनसे शमालना आपको बहुत ज़्यादा आप मुँपर तो किस्टी के कहने ही शकते हैं, लेकिन दोस्तों आप शबी को बताते कि यह आपके लिए कमजोरी का शमय हो जाएगा, अगर आप मुँपर नहीं कहते हैं, कोई बात नहीं है, दोस्तों आप उनने दिल शे उन लोगों को मिटा कर हटा देजिए, और अपने जुनकाल में धनलाब होगा, और जो भी शमयशे हैं, उनसे भी से आपको चुटकरा भी मिल जाएगा, यश्मे जहां पर बीदेशी कारगार के बाद हैं, दोस्तों यश्मे आपके जो भी कारे हैं, वो शबल होने वाले हैं, बस यश्मे आपको पनेवानी पर शोयम बना कर रखना है, पर दोस्तों यश्मे आप जो भी बोलेंगे, शोच समझकर बोले, जिए दोस्तों नए कारबार की शुरुआत कर रहे हैं, नए किसी भी जुनकाल में आप जा रहे हैं, तो दोस्तों यश्मे अपने शब्दों पर आपको चेरण करना होगा, शब्दों को शोच यदे भी परशन होते हैं। और दोस्के गुरू शुनी कर आपशी परशन होते हैं। तो जो भी आपके जौनकाल में गलत धारणाए होती है, जो भी विर्ति दिशायatti पैदा होती है, जो भी शत्रू आपको परिशान करने रखते हैं। दोस्तों इन सभी से जुटकरा मिलता है, तो दोस्तों इन बातों कि अध्यान रखें, शाथिता दोस्तों एक बात और ध्यान रखें, कि एश्में अगर आपके जुनकाल में कोई इसे जरुतमन्द व्यक्ति है, जो कि आप शी शाहरा मांग रहे हो या या पिर शाहरा के प्राइक हो दोस्तों आप जितना कर शकते ही जितना अपके दिल से आपके हिर्देश हो शकता है, तो दोस्तों आपकी छोटा शशयूक आपकी जुनकाल में आपकी अपको इग्रहों को सिद्धी को वश्यूदार देगा, इस बात का आप ध्यान रखें, शारिट साथ दोस आपको बनाम करने के बिर शाजित रखते हैं आपके कारियों को भी वदस्त इंसान,दियों मैंसे पर शावनयान. मिटा शुक्ट ही हैं तो दोसों आप इनकी चलांकी शेबच येगा कुछ इसे अिसे अपने ही लोग हैं जो अपने बनकर आपके लिए श्टूरूता कर रहे हैं आपके लिए मुश्यपिते खड़ी करने की जो है शनेंथर रच रहे हैं तो दोस्तों इसे जुन्काल में मिलने वाली है दोस्मु वो आपको बहुत ही अशानिष मिलेगा जिए दोस्मु यश्मी आपके आर्थी स्थी बहुत अच्ची बनने वाली है जिए दोस्मु आप शव阪ी कुब बता आत glow कि कारभार में आपको श्ष्पलदा मिलेगी धन की शम्भावना यश्मी आपको बहुत ही ज़्यादा दिख रही है जिद धन कमाने के कई शारे आपको रास्ती मिलेंगे कई जगोंसे आपको अचानक इसाथ धनलाब होगा जिन से आपकी जुनकाल में खुश्या हैं खुश्या होंगी काश्मी धनलाब की शम्भावना दिख रही है जिद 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 धनलाब की शम्भावना दिख रही है कोट के शमंदी जो भी आपके मामले हैं वे आपके प्रक्ष में होने वाली है जी दोस्वों अकात्मिक धलाब की प्राप्ति भी आपको एश्मे दिख रही है जी दोस्वों जैसे कि आगर आप किसे सरकारी शिवारत में कोई पेशा इन्वेश्ट किये हैं तो दोस्वों वह आप शुबु को विदा दे हाएं किश में आपको उच्च पद मिल मेंसे किशिरी कार है तो दोस्टों इसमें आपको पधंथी मिल सकती है आपके इक कारियों की जो इस शहर alleg भी बहुत शापका शयमान करेंगे शाद शाद दोस्तों यश्मी आपके श्यमाज में आपका इज़र परिश्टा बढ़ने वाली है जो गरह पर भागों के शतु है इन्हें शाप शाप दिखाए दे रहा है कि आपको अपने जुनकाल में जो भी आपके जुनियर के व्यक्ति है उनसे स्यूग मिलेगा और उनसे मिला स्यूग आपको बहुत यी बड़ी उंचायों तरक लेकर जाएगा जिया दोस्तों शादे शाद दोस्तों हम आप शुवी को इक बात बताना चाहेंगे कि आपको दोस्तों जिसरों कि हमने आपको पहले बताए हैं कि यहे दोस्तों इनकी आपकी शादहनिश्टी को आपका बाल भी बागा नहीं कर शकता हैं लेकिन फिर भी आपको थोड़ा शावधनी पतना होगा, याश में आपको अपनी जुनकाल में पतनी और बच्चे की खिलाब आपको भड़का शकता है, पर दूसरों शाती शात यश में आपकी पतनी और आपके बच्चे को भी आपके खिलाब भड़काया जा रहा है ताके दूसरों घर में किशित ना किशित रखा प्रिगन बदाया हो, कलेश हो, आप शी मदबेद हो, जिनसे घर टूर जाए और दूसरों आपकी तरक्की को वो इन्शे रुख सके, जे दूसरों इसे सडेंतर लोग आपके जुनकाल में रस्ते रहते हैं, जे दूसरों और ये कोई पराये लोग नहीं होते हैं, दूसरों ये आपकी अपने ही लोग होते हैं, जो अपने बनकर पीट पीछे चुरा भू देना होगा जो शामने आपका हितकारी होने का दिखावा करते हैं आपके लिए अच्छी बनने का नाटा करते हैं और दोस्तों कहीं और जाकर आपकी बुराई करते हैं यह दोस्तों इसे लोगों को आपको बश उन्से दूर रहना है और उन्से आपको शाओधान रहना होगा जी हा दोस्तों एक और महत्पुन बात हम आप शुभी को बता दें कि कोい इंशान अगर चुगली करने वाला इंशान है किषे और का बुराई आपके पास आकर कर रहा है तो दोस्तों इस बात का ध्यान दक है यह बात तो तय है कि आपके जाते ही आपका भी बुराई किशी और के पास करेगा दोस्वों यहाँ बहुत ही महत्पुन बात है जो कि दोस्वों सत्य बात है कड़वा है लेकिन दोस्वों ये शत्य है अगर कोई इंशान आपके पास आकर किशी का जो है चुगली कर रहा है तो दोसों जाहिर शी बात है कि आपके जाते ही वो आपका भी चुगली किशी और के पाज करेगा दोसों वो तो एशा इंशान है जो शत्रक उनसे आपको बस रहना होगा पर दोसों अगली जो बाते हैं जिस पर आपको एक विशेश ध्यान देना होगा दोसों यश्मी आपके गाउं शमाज के जोवी लोग हैं आपको भढ़काएंगे जिया दोसों दोसों एक दो बड़ी ही मैत्पुन बाद है जिश पर आपको ध्यान देना होगा दोसों यश्मी गुप्त रुप से शत्रु तयार हो रहा है आपको नुक्षान करना चाहता है आपको किशी भी हद तक नुक्षान करने के लिए जा सकते हैं जिया दोसों यहां तक कि यश्मी आपके घर में इतना कलेश डालेंगे जिया दोसों आपके घर में घर के कोई भी बच्चे भी आपशे लडाई जगरा करके बाहर जा सकता है, कोई भी घटना हो सकता है, यहां तक कि आपके उपर भी बड़ी घटना करने का शंकेत है, तो दोसों यश में आपको शुर्यास्त के बाद घर्षे कम ही निकलना बेहतर होगा, जे दोसों घर्षे आप जदा बाह काम के शाथ खाना पीना आपको नहीं करना है, दोसों इस बात का दियान रखें, किशी भी अज्यात के शाथ आपको कहीं पर भी नहीं जाना है, एक और बात हम आप शुर्य को बता दें, कि दोसों अगर आप घर्षे कहीं बाहर जा रहे हैं, तो दोसों किशी को बता कर मज श्मित रखें तो आपके लिए बहतर होगा और दोसों एक दो बातें हम आपको यहाँ पर और बता दें जो कि आपको भिशे सुर्प से इन्हें ध्यान में रखना होगा कभी भी अपने कमाई के बारे में किशी को आपको नहीं बताना है एशा बताएंगे तो दोसों उनमें आपको बस शावदान रहना है दोसों गर आप एशा करते हैं तो दोसों लोगों की बुरी नजर आपको लग जाती है आपके शफलताओं को उनकी लजर लगने शफलताएं रुख जाती है काम में दिकते आने लगती हैं गर परिवार में जगड़े होने लगते हैं बहुत जाता है जिसे आपको बचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है जिसे आपको भागी और किश्मत का शाथ मिले दोसों यह शमी आपको अपने जिनकाल में कभी भी किशी औरत का आपमान नहीं करना चाहिए चाहिए वो वर्राद आपकी मा हो बैहन हो या फिर घर में कोई बुढ़वा बजूर्ब हो पत्ति हो प्रेमे का हो या फिर दोस्तों शमाज में को इसे इस्तरियां हो जो कि आपके लिए अच्छे शुभाव रखते हैं दोस्तों इस शभिक का आपको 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 जो है तो दोस्ट इस बात कर दे नखें, जिन्दीगी पर समस्या आती रहती है, किसी भी चेतरे में आपको शबस्ता नहीं मिलती है, रुजगार कारोबार में घाटा होती रहती है, तो कभी कशी कन्या को अपमान आपको बश्च नहीं करना है, क्यों दोस्व, और अवरत को हमारे नहीं मारना है, उन्हीं परिशान नहीं करना है, किसी भी बच्चे के उपर आपको बेवज़ा की परिशाने नहीं डालने है, साथिशा दोस्तों आपको एक दो बातें को और विश्य ध्यान देना है, कि शुरियास के बाद किशी को भी रुपिया पेश उधार ना दे, इस रोजगार कारूवर में किशी परकार की अर्चने आ रही है एक से बढ़कर एक मुश्यूवित आ रही है तो दोस्तों उसके लिए आपको किन्नर को हरी रंका वस्त्र दान करना चाहिए चूड़ी दान करना चाहिए कुछ रूपिय पेशों को आप दान कर शकते हैं इसे दोस रूजगार में जो दिक्कत आ रही है दोसों वो शिमाप्त हो जाएगी प्रोजवार आपको फिरिश्य मिल जाएगा दोस्तों इस बात के द्न रखें शारिशा दोस्तों घर में जो भी ग्रीक कलेश है परिशानी आ रही है उनके लिए आपको शिवलिंग के ऊपर कची दिखेते आ रहे हैं रिस्ते नहीं आ रहे हैं तो दोस्तों अच्छे रिस्ते नहीं आ रहे हैं और कभी-कभी रिस्ते आते हैं तो रिस्ते तई नहीं हो पाते हैं रिस्ते टूप जाते हैं तो दोस्तों इनके लिए आपको क्या करना है आपको महादे और पारवती का एक शात के चट्र है उनको पूझा करना है जिया दोस्वों आपको जल्दी ही अच्छे ज्योण सात्षी आपको मिल जाएगी इससे जल्दी आपकी शे और आपको मिलेगा। तो दोस्ंव यश में आपको उपने जहुंकाल में शत्रियोश शाधना रहना ना है और इन शारे उपाय को करना है। किशमत आपके शाथ देने वाले हैं, लाब के शारे मोके आपके लिए बहुती परवल हैं, लाब आपको बहुती महत्मुन मिलेगा, जो कि आपके घर परवार को खुश कर देगा, तो दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए आप शबी का धन्यवाद, अपने इनकाल में आप कुश रहें, मंगल में रहें, धर्याबाद.